मूवी की शुरुवात में एक कपल जंगल में अपने प्राइवेट मुमेंट्स को एक्सपिरियन्स करने के लिए आते हैं तभी एक लकडी का मास्क पहना हुआ आदमी जिसका नाम ड्रैक है आकर अपनी कुलाडी से इन दोनों को मार देता है फिर सीन चेंज होता है जहां स्टेसी और मैक्स नाम का ये कपल कैम्पिंग करने के लिए उसी जंगल की तरफ जा रहे होते हैं जहां ये रैक्स नाम के इस आदमी को देखते हैं, जिसके बाद दोनों जंगल में पहुँच जाते हैं, जहां स्टेसी अपना टेंट लगाती है, और मैक्स आग जलाकर उस पर कैन फोड को पकने के लिए रख देता है, और लकडियां इकठा करने लगता है, तभी मैक्स खरगोश के मास्क में किसी औरत को देखता है, जिसका नाम लूसी है, लूसी मैक्स को चुप कर देख रही होती है, तभी रैक्स पीछे से आकर मैक्स का गला पकड़ के मैक्स को बेहोश कर देता है, और होश आने के बाद मैक्स देखता है कि रैक्स स्टेसी के साथ जबरदस्ती गलत काम कर रहा होता है तभी मैक्स चुक्के से एक पत्थर उठा लेता है और उससे रैक्स को मारता है जिससे रैक्स वही नीचे गिर जाता है तभी Max Rex का चाकू निकाल लेता है और Rex से पीछे मुड़ने के लिए कहता है जिसके बाद Max उसी चाकू से Rex का गला काट के Rex को मार देता है तभी पीछे से कोई Max के सर बेवार करता है जिससे Max वहीं बेवोश हो जाता है होश में आने के बाद Max खुद को किसी घर में बंधा हुआ पाता है जहां Lucy भी मौजूद होती है जो Max के होश में आते ही वहां से बाहर निकल जाती है जिस पर Max भी वहां से निकलने की कोशिश करता है लेकिन तभी ड्रैक रेंगते हुए वहां आ जाता है जो काफी बीमार लग रहा होता है तभी Lucy अपने साथ एक औरत को लेकर आती है जिसका नाम Chris होता है दोनों औरते मिलकर Max को उठाती है जिससे Max डर कर चिलाने लगता है तभी Chris Max को चुप करा देती है और Max को देखकर पागलों की तरह हसने लगती है जिसके बाद वो Max को नीचे गिरा देती है और Max को गुदगुदी करने लगती है जिससे Max गुसा हो जाता है और चिलाने लगता है लेकिन तभी Chris Max के प्राइबेट पार्ट पे बार-बार मारती है जिससे Max शान्त हो जाता है और तभी ड्रैक की तबियत बहुत ज़्यादा खराब हो जाती है दोनों औरतें ड्रैक को देखने के लिए जाती है जहां ड्रैक की तबियत ज़्यादा खराब होने की वज़े से ड्रैक मर जाता है और दोनों औरतें ड्रैक की मौत पर रोने लगती है तभी इधर मैक्स मौका पाकर अपने पासपड़े बैग में से एक चाकू निकाल लेता है और अपनी रसी काट कर यहाँ से भाग निकलता है तभी भागते हुए मैक्स को रास्ते में एक बुढ़ी औरत मिलती है जिसका नाम मार्था होता है और मार्था के पास एक गन भी होती है तभी मैक्स मार्था से मदद मांगता है लेकिन मार्था उसकी मदद करने से मना कर देती है और वापस उसी घर में चलने के लिए कहती है जहां जाकर मार्था उन दोनों औरतों से अजीब सी भासा में कुछ कहती है जिसके बाद लोसी मैक्स के मुँपर कपड़ा लगा कर उसक मास्क का टुकडा निकाल कर उसे पका कर खाने लगती है तभी लूसी एक टुकडा मैक्स को भी देने लगती है लेकिन मार्था उसे रोक लेती है और जाकर ड्रैक का प्राइवेट पार्ट काट कर ले आती है और मैक्स से उसे खाने के लिए कहती है लेकिन मार्था उसे खाने से मना कर देता है जिस पर मार्था कहती है कि वो इसे नहीं खाएगा तो मार्था उसके दूसरे पैर में भी कील ठोक देगी जिससे मार्था की बात मान लेता है और उसे खा लेता है जिसके बाद मार्था जाकर ड्रैक का मास्क निकाल कर ले आती है और वो दोनों औरते उस मास्क को ले जाकर नदी पर साफ करती है। इधर मार्था एक गर्म गोन तयार करती है जिससे मार्था वो मास्क मैक्स के मुह पर चिपका सकी। जिसके बाद मार्था मैक्स का मुह साफ करती है और उसके हाथ बान देती है। और तभी वो दोनों औरतें भी मास्क लेकर वापस आ जाती है। जहां ये तीनों मिलकर मैक्स के मुह पर जबरदस्ती वो मास्क चिपका देती है। जिसके बाद मार्था मैक्स के पैर से वो कील निकाल लेती है और वो दोनों आरते मिलकर मैक्स के साथ जबरदस्ति गलत काम करती है सुबा मैक्स देखता है कि उसके पैर के चोट पे पट्टी बंधी है जिसके बाद मैक्स बाहर की तरफ जाता है जहां मार्था मैक्स को बाहर लेकर जाती है, जहां ये लोग ड्रैक की बॉडी को जला रहे होते हैं, जिसके बाद ये लोग रात होने पर साथ में खाना खाती है, और साथ ही मैक्स को भी खाने के लिए कहती है, खाना खाने के बाद क्रिस मैक्स का पैंट छूने लगती है, ज Lucy दुबारा से वो सब Max के साथ करने लगती है लेकिन अब तक Max भी इस चीज़ को Accept कर लेता है और Max भी उसके साथ वो सब करना शुरू कर देता है फिर Scene Change होता है और सुभा Max इन ओरतों के साथ खाना खाता है जहां ये ओरते Max को अपने साथ होता देख बहुत ज़्यदा खुश होती है जिसके बाद Max बाहर जंगल की तरफ निकल जाता है और इन ओरतों को लगता है कि Max अब वापस नहीं आएगा लेकिन ये फिर भी Max को जाने देती है इधर Max अपने टेंट तक पहुँच जाता है जहां Max अपने खाने की बरतनों को देख कर इमोशनल हो जाता है और रोने लगता है जिसके बाद Max जंगल में ही इधर उधर भागने लगता है और भागते हुए शाम हो जाती है वही Max को एक कच्ची सड़क दिखाई पड़ती है जिस पर एक गाड़ी Max के पास आकर रुखती है और उसमें से चारली नाम का आदमी बहार आता है फिर से सीन चेंज होता है और सुबह तीनों औरते नदी के पास होती है जहां ये Max को वापस देखकर खुश हो जाती है और Max चारली को भी अपने साथ लेकर आया होता है जहां मार्था चारली का प्राइवेट पार्ट काट कर Max को खाने के लिए कहती है और इस बार Max बिना किसी जिजक के उसे खा लेता है जिसके बाद मार्था चारली पर पैट्रोल डाल कर उसे मार देती है और घर आकर ये चारो चारली के बाड़ी पार्ट को खा रहे होते हैं खाने के बाद मार्था मैक्स को उसका आईडी कार्ड और उसके पैसे देती है जिसे मैक्स आग में जला देता है और तभी Martha Max से कहती है कि अब Max भी उनके परिवार का एक हिस्सा है और Max भी इस बात को मान लेता है सुभा Martha Max को ड्रैक की कुलाडी देती है और Max को Stacey के पास लेकर जाती है जहां Stacey Max को देखकर Max से मदद मांगती है लेकिन Max उसकी बात को नहीं मानता और कुलाडी से इस टीसी को मार देता है और मूवी यहीं पे खतम हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है